जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनावों के बीच पाक रक्षा मंत्री ने जम्मू कश्मीर को लेकर बड़ा बयान दिया है। पाक रक्षा मंत्री ने कहा है कि कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस जम्मू में आर्टिकल 370 चाहते हैं। जम्मू में मौजूद DDNews संवाददाता अमरेंद्र गुप्ता के साथ विशेष बातचीत में बीजेपी प्रवक्ता अरुण कुमार गुप्ता ने कहा, बीजेपी बहुत पहले से कह रही है कि इन पार्टियों का पाक कनेक्शन है, जो अब सामने आ गया है।
जम्मू कश्मीर के चुनाव और यहाँ की जो मेन समस्याएं और किस तरह के विकास के वादों के साथ इस बार भारतीय जनता पार्टी मैदान में है, उन सभी पहलुओं को समझने के लिए हमारे साथ राज्य के प्रवक्ता अरुण कुमार गुप्ता जी हैं। अब आप चुनाव मैदान में किन किन मुद्दों के साथ हैं?
हमारा शुरू से जो मुद्दा रहता है वो रहता ही डेवलपमेंट पे है। हमारा मानना ये है कि सरकार का काम बहुत साफ़ होता है, लोग उनको चुन के भेजते हैं और उनका काम है कि जितनी ज़्यादा डेवलपमेंट कर लें। अब डेवलपमेंट को जब हम बात करूं तो वो सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट नहीं होती, हर किस्म की डेवलपमेंट जिससे एक हमारा राष्ट्र, एक हमारा देश, एक संपूर्ण देश बनता है।
पड़ोसी देश पाकिस्तान का आज एक बार फिर से वो चेहरा देखने को मिला जब वहां के रक्षा मंत्री ने साफ तौर पर 35 ए और 370 हटने के बाद कांग्रेस और एनसी का नाम लिया।
बहुत सालों से कह रहे हैं इस बात को कि जो नेशनल कॉन्फ्रेंस है, पीडीपी है और कांग्रेस है, ये तीनों फैमिलीज़ की जब हम बात करते हैं तो हम तो साफ कहते हैं कि इन लोगों ने कभी भी उस देश के प्रति वो सब कुछ जो इनका एक धर्म होना चाहिए, देश के प्रति जो इनकी एक श्रद्धा होनी चाहिए, वो थी ही नहीं कभी। पाकिस्तान में जो था एजेंडा सेट होता था, पाकिस्तान में वहाँ से डिक्टेशन आती थी, पाकिस्तान से कहा जाता था कि दुकानें बंद करवा दो तो पूरा कश्मीर बंद करवा देते थे। मेरा हमारा कहने का मतलब ये है कि आज खुला खुला वहाँ के डिफेंस मिनिस्टर ने कह दिया कि ये जितना भी सेट होता है या जो उनकी विचारधारा है और ये भी इनकी विचारधारा है, तो ये तो हम कितने सालों से कह रहे हैं। तो आज अच्छा हुआ, एक जनता के लिए भी बहुत अच्छा मैसेज हो गया कि आप जिन लोगों को अपना लीडर कहते हैं, एक्चुअली वो लीडर कहलाने के लायक हैं ही नहीं। जिन लोगों को आप ये समझते हैं कि आपका वो उत्थान करेंगे, वो इसके लायक हैं ही नहीं, क्योंकि जो आदमी ये नहीं बात को समझ सकता कि अपना देश क्या है और बाहर के देशों के साथ मिलके आप अपने देश के अगेंस्ट करते हैं, तो इसका मतलब आप साफ साफ समझें कि तीस साल इन लोगों ने एक पूरा एजेंडा चला के रखा है और उन्हीं के डिक्टेशन के सिस्टम से ये सारा सिस्टम चलता रहा। उन्हीं के कहने से मतलब कश्मीर में जो आज कश्मीर कहीं से कहीं पहुंच गया होता, तीस साल पीछे करने का मतलब हुआ कम से कम आप सौ साल पीछे हो गए। कौन इसका जवाब देगा, कौन इसकी इसकी भरपाई करेगा? तो हमारा हमारा मानना ये है कि आज पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर का जो बयान आया है वो खुला खुला साबित करता है कि इनको पॉलिटिकल सिस्टम में रहने का कोई हक नहीं है।
भारतीय जनता पार्टी जिन मुद्दों के साथ जनता के बीच में है, जनता का भी उनको खासा रेस्पॉन्स मिल रहा है। जम्मू से कैमरामैन संदीप कुमार के साथ Amarendra Gupta, DD News.
Rating agency S and P.